एवरीवन, ग्रेट ऑनलाइन ACADEMY पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा लेक्चर है vedic civilization के ऊपर। सो, वैदिक सभ्यता जो है वो इंडस वैली सिविलाइजेशन या सिंधु सभ्यता के जस्ट बाद की सभ्यता है। जो भी लोग यहाँ पे भारत में सिंधु घाटी सभ्यता के बाद बस गए थे वो अचानक से ऐसे लोगों का सामना करते हैं जिनको वो लोग पाते हैं कि हम लोग से सुपीरियर हैं, इनको घोड़ों का नॉलेज है, ये एक जगह पे टिकते नहीं है, किसी भी जगह पे ये बहुत आसानी से पहुंच सकते हैं, इनके पास अच्छी स्किल्स हैं लड़ने की, इनके पास कवच अच्छे हैं, इनके पास इनको रथ का नॉलेज है, इनको हर एक अस्त्र और शस्त्र दोनों का नॉलेज है, इनको हर एक चीज़ पता है, इनको संस्कृत का भी नॉलेज है जिससे ये कुछ मंत्र वगैरह पढ़ते हैं जिसमें कुछ मैजिकल पावर्स हैं। तो ये लोग कौन थे और ये अचानक से भारत में कहाँ से आए? तो चलिए एक एक करके सारी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करते हैं। जो भी हमारी किताबी लैंग्वेज है वो बच्चों को समझ में नहीं आती है एक बार में, इसीलिए सारी चीज़ों को हम लोग कहानी के रूप में समझेंगे। बिल्कुल कहानी की तरह मैं आपको एक एक चीज़ें समझाऊंगा ताकि आपको याद करने में कोई भी दिक्कत ना हो। टेक्स्ट बुक की जो लैंग्वेज होती है वो हमेशा ऐसी होती है कि जैसे एक टेक्स्ट बुक में देना चाहिए, बट उस तरीके से आपको कभी भी चीज़ें याद नहीं होती history, इसलिए हम लोग सारी चीज़ों को ऐसे समझते चलेंगे, एक एक करके रिलेट करेंगे ताकि आपको हमेशा के लिए वो चीज़ें याद रहें। तो सबसे पहले हम लोग को ये याद रखना है कि हम लोग अर्ली ऋग्वैदिक पीरियड जो हम लोग जानते हैं वो 1500 बीसी से 1000 बीसी के बीच में माना जाता है। कभी भी अगर क्वेश्चन आएगा कि अर्ली या ऋग्वैदिक पीरियड किससे किसके बीच में था, तो आपको ये डेट्स याद होनी चाहिए। 1500 बीसी से 1000 बीसी के बीच का जो टाइम पीरियड है इसको अर्ली ऋग्वैदिक पीरियड कहा जाता है, और जो later vedic period है वो 1000 बीसी से 600 बीसी के बीच में था। अब ये सारी चीजें आप लोगों को अच्छे से पता होनी चाहिए कि अर्ली और later vedic period ये दोनों में कुछ ना कुछ डिफरेंसेस हैं, इसीलिए हम लोग इन चीजों को अलग-अलग रूप में समझते हैं। अब इनमें जो कॉमन चीजें हैं वो है वेद और कुछ इनका कल्चर, जो सारी की सारी चीजें एक दूसरे से रिलेट होंगी। जब हम लोग later vedic period को समझेंगे तो हम लोग early vedic period से सारी की सारी चीजें रिलेट करते हुए पढ़ेंगे। यहाँ पे हम लोग early vedic period को देखने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे हु वेर आर्यंस, कौन थे आर्यंस जो हमारे भारत में आए थे, फिर इनका इन्वेजन भारत में किस तरीके से हुआ और इन्होंने लोगों का आर्यनाइजेशन मतलब लोगों को संस्कृत पढ़ाना स्टार्ट किया और किस मकसद से संस्कृत पढ़ाते थे, इनका क्या उद्देश्य था। उसके बाद हम लोग सप्त सिंधु रीजन को डिस्कस करेंगे जहां पे आर्यन सबसे पहले आके बसे थे। उसके बाद इनका पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, इनका जो राज करने का तरीका था वो कैसा था, किस तरीके से इनका किंगडम था, कैसे लोग रहते थे किंगडम के फॉर्म में या कबीले का फॉर्म में, ये सारी चीजें हम लोग समझेंगे। इसके बाद हम लोग सोशल स्ट्रक्चर देखेंगे कि इनकी सामाजिक व्यवस्था कैसी थी, फिर अर्थव्यवस्था इनकी कैसी थी, इकोनॉमिक स्ट्रक्चर। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि जो वुमेन्स हैं उनकी पोजीशन इस सोसाइटी में कैसी थी, क्या वो खराब थी कि अच्छी थी, इन सारी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे। फिर हम लोग रिलीजन पे आएंगे, इनका रिलीजन कैसा था, क्या आज के भारत में जो रिलीजन फॉलो होता है उससे हम लोग इनको रिलेट कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग आएंगे ऋग्वेद पे। ऋग्वेद का सबसे पहले इंट्रोडक्शन देखेंगे। उसके बाद ऋग्वेद में जो सोम मंडल है और पुरुष सूक्ति है इसके बारे में हम लोग जानेंगे। फिर लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे ऋग्वेद में जो दशराज युद्ध के बारे में दिया गया है, उसके बाद से दशराज युद्ध के बाद से ये ऋग Vedic Period जो है वो अच्छे तरीके से कैसे फॉर्म हो गया और ऋग Vedic Period हजार बीसी तक जो चला है वहां तक जो जो डेवलपमेंट्स हैं वो सारे ऋग्वेद में दिए हुए हैं। तो इन सारी चीज़ों को ऋग्वेद से निकाला जाता है और समझा जाता है। ये सारी चीज़ें हम लोग एक एक करके समझेंगे। सबसे पहले हम लोग देखते हैं who were Aryans. तो देखिए आर्यंस का जो बेसिक मीनिंग है, अगर आर्य वर्ड का मीनिंग हम लोग ऋग्वेद में खोजें तो इसका मीनिंग है नोबल, यानी कि देव पुरुष। देव पुरुष मतलब ऐसे लोग जो लोगों का कल्याण करना चाहते हैं या ये देवताओं के जो क्वालिटीज हैं उसके हिसाब से जीना चाहते हैं। देवताओं की क्वालिटीज हमेशा लोक कल्याण की होती है, जन कल्याण की होती है। वो हमेशा लोगों के भलाई के लिए ही काम करते हैं। कोई भी देवता जो होते हैं, कोई भी गॉड, उनका नेचर यही होता है। तो आर्यंस अपने आप को सेम उसी तरीके से बताते थे कि हम अपने देवताओं की क्वालिटीज को पॉजेस करते हैं, मतलब हम उनके जैसा बनना भी चाहते हैं, उनके जैसी चीज़ों को ही फॉलो करते हैं। इस तरीके से ऋग्वेद में इसका डिस्क्रिप्शन किया गया है। तो आर्यंस बेसिकली गांव में रहने वाले वो लोग हो गए जो संस्कृत भाषा का उपयोग करते हैं और लोगों के जन कल्याण के लिए ही सारे जीवन अपना काम करते हैं। चलिए अब हम लोग आते हैं सेकंड पॉइंट पर, आर्यन इन्वेजन। आर्यन इन्वेजन का मतलब है कि किस तरीके से जो आर्यंस है वो भारत में इंटर किए। अब इस चीज़ का कोई भी प्रमाण नहीं है कि आर्यंस शुरू से ही भारत में रहते थे। बहुत सारे ऐसे हमारे नेशनल जो हिस्टोरियंस हैं, जो इंडियन हिस्टोरियंस हैं, वो कहते हैं कि आर्यंस की उत्पत्ति हमारे ही देश में हुई थी, शुरू से ही आर्यन जो है हमारे देश में रहते थे। बट इसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्सी है। जो वर्ल्ड के हिस्टोरियंस हैं, जैसे कि रशिया के हिस्टोरियंस को अगर आप देखें या कैम्ब्रिज एंड ऑक्सफोर्ड के हिस्टोरियंस, जो भी रिसर्च कर रहे हैं, उनका ये मानना है कि आर्यंस की उत्पत्ति इंडिया से नहीं हुई थी। आर्यंस रेस कभी भी इंडिया में शुरू से नहीं रहती थी, ये इंडिया में इंटर किए थे। और इनके इंटर करने का जो एरिया बताया गया है वो खैबर पास बताया गया है। इस वक्त ये पाकिस्तान में खैबर पास, तो इंडिया में खैबर पास से ये लोग इंटर किए थे। इस चीज़ में बहुत ही ज़्यादा एक मान्यता है जिसको सभी लोग मानते हैं कि हाँ आर्यंस ने इंटर खैबर पास से ही किया होगा। बट इनका जो ओरिजिन है इस पे बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्सी है। जो मैक्स मुलर हैं, इनका एक ये मानना है कि कैस्पियन जो सी है, उसके अराउंड जो भी एरिया है वहीं कहीं से आर्यंस इंडिया में आए थे। तो कैस्पियन सी के एरिया के अराउंड से ही आर्यंस इंडिया में आए थे। हिंदू कुश पर्वत को पार करते हुए ये इंडिया में इंटर किए थे और यहाँ पे इन्होंने जब सबसे पहले अपना सेटलमेंट किया तो जो सिंधु नदी और गंगा नदी के बीच का एरिया है, इंडो गैंजेटिक प्लेन्स जो है, वहीं पे सबसे पहले आर्यंस आके बसे थे। बट बहुत सारे ऐसे जो हमारे देश के ऐसे हिंदू नेशनलिस्ट हैं, उनका ये मानना है कि ये थ्योरी गलत है, कैस्पियन सी के अराउंड से आर्यंस नहीं आए होंगे। तो जैसे कि हम लोग बात करें दयानंद सरस्वती जी जी की, जो कि आर्य समाज के खुद एक फाउंडर है, उनका ये मानना है कि आर्यंस टिबेट के तरफ से आए थे। अब दयानंद सरस्वती खुद आर्यंस की जो भी थ्योरी है, वेद की थ्योरी है, उसको इम्प्लीमेंट करते हैं। बट इनका ये मानना है कि आर्यंस यूरोप साइड से नहीं आए थे, वो टिबेट के साइड से आए थे। बाल गंगाधर तिलक का मानना था कि आर्यन जो है वो आर्कटिक सर्कल से आए थे, मतलब नॉर्थ पोल से। और इसी तरह जो गुरुजी गोलवलकर है, आरएसएस के जो लीडर है, जो फाउंडर थे, उनका ये मानना था कि जो बाल गंगाधर तिलक ने जो कहा है कि जो आर्यंस है वो आर्कटिक सर्कल से आए हैं, तो वो सही थे। बट जो नॉर्थ पोल है उस, उस वक्त ये इंडिया में था, मतलब एक जबरदस्ती उन चीजों को खींचने की कोशिश की गई कि नॉर्थ पोल ही इंडिया में था, जिसका कोई भी प्रमाण नहीं है। बट एक स्टेटमेंट इसलिए दे दिया गया ताकि ये प्रूफ कर दिया जा सके कि आर्यंस की उत्पत्ति इंडिया में हुई थी। बट अभी तक इसका कोई भी ऐसा प्रमाण नहीं मिला है कि हम ये मान सके। और हिस्ट्री में ऐसा कुछ भी नहीं होता कि कोई फाइनल डिसीजन हो सक हो जाता है। हो सकता है आने वाले समय में ऐसा कुछ निकल आए कि एक्चुअली में आर्यंस कहाँ से आए थे, इसके ऊपर कोई एक जो फाइनल माइग्रेशन थ्योरी है वो आ जाए, तो उस वक्त तक हम लोग को वेट करना पड़ेगा। बट अभी जो हम लोग थ्योरी की बात करेंगे, हम लोग यही मान के चलेंगे मैक्स मुलर की थ्योरी को, जो कि कैस्पियन सी से आर्यंस का जो ओरिजिनेशन है वो बताती है। स्वामी विवेकानंद का ये कहना था कि आर्यन जो है वो अफगानिस्तान साइड से आए थे। अब ये लगभग स्वामी विवेकानंद सही भी हैं, क्योंकि हिस्टोरियन जो भी हैं वो भी ये बात मानते हैं कि जो B M A C area, Russia के आसपास का B M A C area, वहीं से आर्यंस की उत्पत्ति हुई थी। बी एम ए सी मतलब किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान, अफगानिस्तान, ये सारे जो एरिया हैं इसको B M A C area कहते हैं। और रसिया में जो एंड्रोनोवो कल्चर है वहां से आर्यंस की सबसे ज्यादा जो ओरिजिन है उसको माना जाता है। और अरविंदो के क्या कहना था कि जो द्रविड़ लैंग्वेज हमारे इंडिया की वो संस्कृत से क्लोजली रिलेटेड है, तो हम ये क्यों नहीं मान सकते जो आर्यंस हैं वो द्रविड़ ही थे, द्रविड़ लोग ही जो स्टार्टिंग के आर्यंस के ऊपर इतनी रिसर्च हो रही है वो सारे के सारे जो आर्यंस है वो इंडिया के द्रविड़ एरिया से ही आए थे। तो इसके ऊपर एक रिसर्च की गई और एक जीन की मदद से इस थ्योरी को सॉल्व किया गया।
उस जीन का नाम है फैक्टर एम सेवनटीन। सबसे पहले ये देखा गया जो एंड्रोनोवो कल्चर का जीन है, एंड्रोनोवो कल्चर के जीन को फैक्टर एम सेवनटीन नाम दिया गया। अब देखा गया वहां पे हंड्रेड परसेंट लोगों के पास ये जीन पाया गया और वही सेम जीन दिल्ली के पैंतीस परसेंट लोगों में पाया गया और द्रविड़ में पाँच से आठ परसेंट लोगों में पाया गया। फिर इसका जो चेकिंग है वो ईरान में हुई तो ईरान में भी दस परसेंट लोगों में जीन पाया गया। सेम इसी तरह जब ग्रीक में इसकी चेकिंग हुई तो वहां पे भी पंद्रह परसेंट लोगों में जीन पाया गया। तो ये शो करता है कि जहां पे सबसे ज्यादा जीन पाया गया, ऑब्वियसली आर्यंस की जो पूरी रेस है वहीं पे स्टार्टिंग में रहती थी, तभी तो हंड्रेड परसेंट लोग वहां पे उस जीन से जुड़े हुए हैं। आर्यनाइजेशन, जब आर्यंस लोगों को संस्कृत सिखाते थे, यानी कि देवों की लैंग्वेज सिखाते थे, तो वो उनको देव पुरुष बनाते थे। इसको उन्होंने वर्ड दिया था आर्यनाइजेशन। अब सबसे पहले हम लोग देखेंगे साउथ इंडिया में एक ऋषि अगस्त करके थे, जिन्होंने द्रविड़ का जो एरिया है वहां पे आर्यनाइजेशन का काम पूरा अपने हाथ में लिया था और ऋषि अगस्त ने ही सारे साउथ इंडिया को संस्कृत भाषा सिखाने का पूरा जिम्मा लिया। अब जो नॉर्थ इंडिया का पार्ट होता है, जहाँ पे हम दिल्ली से लेके चल सकते हैं, पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, दिल्ली हो गया, या हमारा राजस्थान एंड उत्तर प्रदेश, यहाँ तक आर्यंस कंप्लीटली फैले हुए थे। तो नॉर्थ इंडिया में ये काम किया गया था ऋषि गौतम राहुगढ़ के द्वारा। ऋषि गौतम राहुगढ़ जो है ये राजा विदेह के पुरोहित थे। मतलब एक तरीके से आप मान सकते हैं कि जो राजा को इनकी पूजा पाठ वगैरह है, ये सारे चीजों में जो लोग सम्मिलित होते हैं, वो काम भी राजा विदेह का गौतम राहुगढ़ करते थे। और इनको ये एक आर आर ही थे, तो इनको जो राजा विदेह हैं उन्होंने अपना पुरोहित रखा था और इन्होंने परमिशन भी मांगी थी राजा विदेह से कि क्या मैं पूरे भारत में लोगों को संस्कृत सिखा सकता हूँ। तो राजा विदेह भी जो आर्यंस की संस्कृत भाषा है इससे बहुत ही ज़्यादा प्रभावित थे। प्लस जो गौतम राहुगढ़ थे ये कुछ ऐसे संस्कृत के मैजिकल वर्ड्स बोलते थे जिनसे ये अपने मुंह में जो फायर है उसको काफ़ी देर तक लेते हुए कंप्लीटली चलते रहते। जब भी संस्कृत सिखाने जाते थे तो इनके माउथ या इनके मुंह के अंदर हमेशा आग जलती रहती थी। लेकिन ये आग जाके जो पटना शहर है वहां पे जाके बुझ गई, और वहां पे जाके जब ये बुझ गई तो गौतम राहुगढ़ ने जो पटना शहर है उसको अछूतों की भूमि कह दिया। अब अछूतों की भूमि कहना, अब ये ऋग्वेद में लिखा हुआ है, तो पटना शहर में जाके लोगों को संस्कृत नहीं सिखा पाए और वहीं पे जो गौतम राहुगढ़ है उन्होंने अपना ये एम खत्म कर दिया।
चले आर्यनाइजेशन के बाद हम लोग डिस्कस करेंगे सप्त सिंधु रीजन को। सप्त सिंधु रीजन क्या है? ये सात नदियों की ऐसी भूमि है जो बिल्कुल उपजाऊ है। जब आर्यंस भारत में आए तो उन्होंने ऐसा पाया कि उनको जो एग्रीकल्चर और कैटल रेयरिंग करनी है, मतलब पशुपालन और खेती के लिए सबसे ज्यादा उपजाऊ और अच्छी भूमि जिसको कहा जा सकता है वो था सप्त सिंधु रीजन। सप्त सिंधु रीजन टोटल जो सात नदियां हैं, आज के समय आप पंजाब में पांच नदियां जो देखते हैं, ब्यास, झेलम, रावी, चेनाब एंड सतलज, प्लस सिंधु नदी जो हमेशा से हिस्टोरिकल रही है, और सरस्वती नदी। सरस्वती नदी आज के समय बिल्कुल विलुप्त हो चुकी है। घग्गर नदी और सरस्वती नदी ये विलुप्त हो चुकी है, आज के समय में ये नदियां नहीं है। बट उस वक्त घग्गर नदी और सरस्वती नदी सभी हुआ करती थी। सरस्वती नदी और सिंधु नदी के बीच में, और ये पंजाब की पांच नदियां, ये पूरा एरिया था सप्त सिंधु प्रदेश। सप्त सिंधु प्रदेश को ही आर्यंस ने चुना था। अब आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारे क्वेश्चन सप्त सिंधु रीजन से बनते हैं। सबसे पहली बात आपको याद रखना है, जो भी नदियां हैं इनके जो संस्कृत वर्जन है इनके ऊपर क्वेश्चन बहुत ही बार आया है। जैसे कि आपको ब्यास का याद रखना है विपाश, झेलम का याद रखना है वितास्ता, रावी का परुष्णी, ये बहुत ही बार एग्जाम में आया है। इसी तरह चेनाब का असीकनी रिवर, सतलज का सतुद्री रिवर, सरस्वती और सिंधु का सेम नाम है। तो इन सभी चीजों को आपको याद रखना है, सप्त सिंधु रीजन क्या था और आर्यन सबसे पहले आके सप्त सिंधु रीजन में ही बसे थे। इसके पहले वो हर जगह मूवमेंट करते थे, बट बसने का काम उन्होंने सप्त सिंधु रीजन में ही किया है। चले, सप्त सिंधु प्रदेश में बसने के बाद आर्यंस ने जो शासन करने की व्यवस्था बनाई थी, उनका जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर था, इसको हम लोग समझते हैं। देखिए, बहुत सारी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती हैं, डेमोक्रेसी, मोनार्की और डिक्टेटरशिप, अलग अलग टाइप की गवर्नमेंट के बारे में आप लोग ने आज के समय में सुना होगा। तो आर्यंस ने जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट अपनाई थी वो थी मोनार्की, मतलब राजा के द्वारा वहां पे रूल किया जाएगा। राजा, जिसके लिए शब्द इस्तेमाल किया गया है राजन, जो कि एक संस्कृत वर्ड है, वो पूरे एक कबीले का सरदार हुआ करता था। आर्यंस हमेशा कबीले के फॉर्म में रहते थे। बहुत सारे लोग इकट्ठा होके एक कबीले के, जिनमें उनकी कुछ सिमिलैरिटीज हैं या जो एक स्पेसिफिक तरीके का काम कर रहे हैं, ऐसे लोग इकट्ठा होके एक जगह पे रहते थे। उनके लिए वो अपना एक सरदार खुद चुनते थे कि हमारे कबीले का सरदार यही होगा। बट ये जरूरी नहीं है कि ये काम वो लोग हर बार कर सके। राजा को जो कॉन्सेप्ट है वो वैदिक काल से ही स्टार्ट हुआ है। इंडस वैली के लोगों के समय राजा का कॉन्सेप्ट नहीं था, उस वक्त कौन रूल करता था उसके बारे में आज तक पता नहीं चला है। बट ये पता चला है कि वैदिक काल में जो आर्यंस हैं वो राजा के द्वारा ही रूल किए जाते थे। अब ये जो राजन होता था ये पूरे कबीले का सरदार था, इसलिए इसके ऊपर जिम्मेदारी थी कि ये सारे लोगों की सुरक्षा करेगा, प्लस जो भी डिसीजंस या जो भी चीजें कबीले की भलाई के लिए लेने हैं उसके लिए वो पूरे कबीले का सहयोग भी लेगा। मतलब आप एक तरीके से कह सकते हैं कि जो मोनार्की थी वो इतनी स्ट्रांग नहीं थी, इतनी पावरफुल नहीं थी कि राजा फाइनल डिसीजन बिना किसी सुझाव के ले लेता था। राजा जो उस वक्त होते थे उन्होंने सभा, समिति और विधाता कई असेंबलीज को बनाया था, जहां पे सारे आर्यंस पहले आके डिसीजन लेते थे। अब हर एक सभा और समिति और विधाता के अलग-अलग हेड होते थे, ये सारे रिपोर्ट करते थे राजन को जो भी डिसीजन लेना है। राजा हमेशा जो भी डिसीजन लेता था वो हमेशा इनके सुझाव के बाद ही लेता था। प्लस हर एक राजन के पास दो पुरोहित हुआ करते थे, एक वशिष्ठ और एक विश्वामित्र। वशिष्ठ और विश्वामित्र ये दोनों ऋषियों के बारे में आप लोग बहुत ही अच्छे से जानते होंगे। जिन लोगों ने भी महाभारत और रामायण को अच्छे से पढ़ के रखा है, उसके बारे में चीजों को देखा है, वो जानते होंगे ये ऋषि कौन है। तो इन्हीं के नाम पे दो पुरोहित के नाम रखे गए थे जो राजा को हमेशा सुझाव देते थे कि कबीले की भलाई के लिए कौन सा डिसीजन लेना चाहिए। तो राजा इस वक्त आप ये कह सकते हैं कि बहुत ही स्ट्रांग नहीं था, ये जस्ट एक स्टार्टिंग पॉइंट था मोनार्की फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का। यहीं से monarchy form of government start हुई थी। इन बातों के साथ जो राजन था वो कभी भी कोई आर्मी नहीं रखता था। मतलब उस वक्त जो राजा हुआ करता था वो एक कबीले का सरदार तो था, बट उसको लड़ने के लिए किसी आर्मी की जरूरत नहीं होती थी। वो अकेला पूरे कबीले की सुरक्षा करता था और उसके ऊपर ही पूरी जिम्मेदारी होती थी पूरे कबीले की सुरक्षा करने की। इसीलिए जो राजन होता था वो हमेशा ऐसे लोगों को बनाया जाता था जिसको ज्ञान, शस्त्र और शास्त्र, आप कह सकते हैं दोनों का नॉलेज होता था। इस वक्त आप ये भी कह सकते हैं कि जो सोशल क्लास थी क्षत्रिय एंड ब्राह्मण्स की या शूद्र एंड वैष्णव्स की, ये भी जस्ट स्टार्ट हो गई थी। इनका डिवीजन धीरे धीरे स्टार्ट हो गया था। मतलब एक तरीके से मोनार्की फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट आने लगी थी और जो डिवीजन ऑफ सोसाइटी है वो भी धीरे धीरे स्टार्ट हो गया था। लोगों को अलग अलग फैमिली, अलग अलग ग्राम या वंश के अकॉर्डिंग रखे जाने लगा कि लोगों का एक डिवीजन बनाया जा सके कि कौन सा इंसान कौन सा काम करेगा। अब देखिए एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम्स को अच्छे से इम्प्लीमेंट करने के लिए जो आर्यंस थे उन्होंने सोशल क्लासेस को बनाना स्टार्ट किया। अब आज के समय में तो आप लोग ये जानते हैं कि किसी के भी घर पहुंचना है तो हमने उसको एक एड्रेस दे के रखा है, बट उस वक्त एड्रेस नहीं हुआ करते थे।
उस वक्त जो एड्रेस था वो मैक्सिमम गांव तक होता था कि इस गांव का ये इंसान होना चाहिए, उसके बाद कोई भी एड्रेस नहीं होता था। एक पूरा जो कबीला है वो कुछ गांव में रहता था, क्योंकि सारे के सारे आर्यंस गांव के अकॉर्डिंग रहते थे, तो जो भी गांव में वो लोग रहते थे उसी के अकॉर्डिंग उनका लैंड डिवीजन था। बट आगे की चीजें जो उनकी डिवीजन थी वो उनके फैमिली और वंश के अकॉर्डिंग थी। किसी भी इंसान की जो फैमिली होती थी वो सबसे लोवेस्ट डिवीजन होता था जो एक इंसान तक पहुंचने के लिए जरूरी है। सपोज आपको अगर किसी एरिया में आपके फैमिली के नाम से जाना जाता है कि इस फैमिली के इस इंसान से हमको मिलना है, तो वो हो गया आपके कुल का डिवीजन आर्यंस के टाइम में। फिर उसके बाद आप किस गांव में रहते हैं, अगर आप शहर में रहते हैं तो आप उसको एक गांव की तरह मान के चलिए, तो उसको कहा गया ग्राम, फैमिली को कहा गया कुल, विलेज को कहा गया ग्राम। उसके बाद आपका जो वंश है, आप क्षत्रिय हैं, आप ब्राह्मण हैं, आप किस तरीके का काम करते हैं और किस तरीके का आपको वंशावली दी गई है, ये सारी चीजों को कहा गया विश, यानी कि क्लैन, किस वंश से हैं आप। तो आप गांव में जिस वंश से होंगे वहां पे इजीली पहुंचा जा सकता है। जैसे किसी को पता हो कि इस वंश के लोग इस गांव में रहते हैं और इस वंश के लोग दूसरे गांव में रहते हैं, तो अलग-अलग गांव में अलग-अलग कबीले के फॉर्म में लोग रहा करते थे। अब कई कबीलों का सरदार कोई एक होता था जिसको राजन कहा जाता था। तो सबसे पहले अगर आपको किसी घर पहुंचना है तो आपको ये पता होना चाहिए कि वो मेन कबीला कौन सा है, मेन ट्राइब कौन सा है। अब आपको उस ट्राइब का नाम पता है, सपोज मैं मान के चलता हूँ भरत कबीला है, तो भरत कबीले के एक स्पेसिफिक वंश पे आपको पहुंचना है जो कि ब्राह्मण लोगों का है। तो ब्राह्मण वंश में आप जाएंगे, उसके बाद फिर ब्राह्मण वंश में भी दो से तीन गांव होंगे। ब्राह्मण वंश के दो से तीन गांव में किस गांव में आपको जाना है, आप वहां पहुंच गए। फिर उस गांव में एंटर करने के बाद आपको पता होना चाहिए कि आपको किस फैमिली, किस कुल के इंसान से मिलना है, तो उसके बाद आप उस इंसान तक पहुंचेंगे। तो इस तरीके का सोशल ग्रुपिंग बनाया गया था और यही सारी चीजें आगे चल के सोशल क्लासेस में डिवाइड होती गई। इसी तरीके से लोग रहने लगे अलग-अलग तरीके से और एक दूसरे में डिफरेंस पैदा करने लगे। later vedic period में ये चीजें कैसे स्ट्रांग हुई हम लोग देखेंगे। इसी तरीके से यहीं से इन चीजों की स्टार्टिंग हुई थी, बट यहाँ पे इतना स्ट्रांग जो है वो डिस्क्रिमिनेशन नहीं था। ये सारी चीजें स्टार्टिंग फेज में थी। कोई भी चीजें चाहे अच्छी हो चाहे बुरी, उनको डेवलप होने में टाइम लगता है। तो early vedic period में कोई भी बुरी चीजें अभी तक इतनी डेवलप नहीं हुई थी। ये जो सारा सिस्टम था vedic civilization नया था और लोग इसको अपने तरीके से फॉलो कर रहे थे। अब इसमें आप लोगों को कुछ चीजें ये भी ध्यान रखनी है कि जो ट्राइबल जो कबीले थे, अलग-अलग कबीले, अब उनकी कुछ असेंबली होती थी, जैसे कि एक सभा होता था। सभा में क्या होता था कि जो काफी होशियार और बड़े लोग हैं, यानी कि एल्डर पीपल हैं, जो ग्रोन अप हैं, जिनको ज्ञान हासिल हो चुका है और सारी चीजों का लगभग उनको एक्सपीरियंस हो चुका है, वो लोग सभा में काम करते थे। और जो समिति हुआ करती थी, यहाँ पे ऐसे लोग काम करते थे जो प्रशासनिक व्यवस्था को जानते हो या पॉलिसी बनाना जानते हो, इनको खास नॉलेज हो किस तरीके की हमको पॉलिसी बनानी चाहिए, अपने कबीले के लिए किस तरीके से काम करना चाहिए। फिर इसी तरह होता था एक विधाता, जिसमें रिलीजियस जो डिस्कशन है, जैसे कि आज के समय आप लोग देखते हैं शंकराचार्य जो हैं वो इसी जो धर्म संसद है जो आगे चल के, अभी तो ये स्टार्टिंग फेज है ये विधाता वगैरह, आगे चल के आप लोग देखेंगे आदि शंकराचार्य जो थे उन्होंने एक धर्म संसद इसी तरीके के रिलीजियस डिस्कशन के लिए बनाई थी। सिक्स सेंचुरी से वो चीज़ें स्टार्ट हुई थी, बहुत ही बात की बात है, बट स्टार्टिंग ये रिलीजियस डिस्कशन का विधाता इसको कहते हैं, वो भी यहाँ early vedic period से ही हुआ था। चले पॉलिटिकल स्ट्रक्चर के बाद अब बारी आएगी सोशल स्ट्रक्चर की। आर्यंस ने किस तरीके से अपने पूरे समाज को बसाया था, इन सारी चीजों को हम लोग समझेंगे। सबसे पहली बात आती है कि काउ को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस आर्यन सिविलाइजेशन में दी गई है। उस वक्त जो भी आर्यंस काम करते थे खेती और कैटल रेयरिंग का, उस वक्त उनको जमीन की कोई भी कीमत नहीं थी, क्योंकि इतनी ज़्यादा ज़मीन थी और इतने कम लोग रहते थे कि उनको ज़मीन की कोई भी कीमत नहीं थी। आसानी से वो सारा काम कर सकते थे, इसलिए ज़मीन को कोई भी इम्पोर्टेंस नहीं दी गई। बट काउ को बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई, क्योंकि काउ उस वक्त जो मिल्क प्रोडक्शन है और हर तरीके से जो उनका स्नान था, हर जगह काउ का इस्तेमाल होता था, काउ के मिल्क का। तो काउ के लिए एक सबसे उच्च जो व्यवस्था है समाज में रखी गई थी कि काउ की सेवा के लिए सारे आर्यंस हमेशा लगे रहेंगे और जिस इंसान के पास जितनी काउ होगी, जितनी गाय उसके पास होगी, वो इंसान उतना ही अमीर होगा आर्यंस के समय में, यानी कि उसको सबसे ज्यादा इज्जत भी मिलेगी और उसको सबसे ज्यादा अमीर शख्स माना जाएगा। यानी कि एक पूरे समाज में जो सबसे ज्यादा स्ट्रांग पोजीशन होल्ड करेगा वो वही इंसान करेगा जिसके पास सबसे ज्यादा गाय होगी। अगर कोई इंसान गाय की हत्या करता है तो उसको सीधा राजन फांसी की सजा सुनाएगा या सीधा उसको मौत की सजा सुनाएगा। कभी भी गाय की हत्या को आर्यंस के द्वारा नहीं एक्सेप्ट किया जाता था, उसको देवों की हत्या माना जाता था। देखिए यहाँ पे एक चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर आप देखेंगे इस पूरे चार्ट को तो गाय के अकॉर्डिंग ही सारे चीजों का नाम यहाँ पर रखा गया है। मतलब गाय की इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस थी कि जो भी इंपॉर्टेंट चीजें थी या जो भी महँगी चीजें उस वक्त जो उनके लिए इंपॉर्टेंट थी, उन सभी को गाय से रिलेटेड नाम दिया गया था। जैसे अमीर लोग, अमीर लोगों का नाम रखा गया था गोमत। इसी तरीके से जो फूड ग्रेन, जो अनाज है, उसका नाम रखा गया गोधूम।
वॉर के लिए इस्तेमाल किया गया गविष्ठी, डॉटर के लिए दुहित्री, गेस्ट के लिए गोघन और टाइम के लिए गोधुली। अब ये सारी चीजें गाय से रिलेटेड थी। गाय सबसे ज्यादा या सबसे बड़ा एसेट आप मान सकते हैं, जिसके पास ज्यादा गाय हुआ करती थी वो इंसान सबसे अमीर होता था। और अगर आपके पास एक गाय है तो आप अपना खर्चा आसानी से बहुत ही अच्छे तरीके से पूरी जिंदगी निकाल सकते हैं, क्योंकि गाय से ही सारी चीजें, उनका स्नान और सारी चीजें उस वक्त डिसाइड होती थी। गाय ही हर एक चीजों में इस्तेमाल होती थी। गाय का गोबर जो है वो भी उनके जो काउ डंक है ये सब बनाने के लिए इस्तेमाल होता था। हर एक चीज गाय से रिलेटेड थी, इसीलिए गाय को सबसे ज्यादा हाईएस्ट एसेट रखा गया था। अब इसमें कुछ चीजें और देखिए सोशल क्लास में। उस वक्त आप मान के चलिए आर्यंस कभी भी चाइल्ड मैरिजेस नहीं किया करते थे। आपने आश्रम सिस्टम के बारे में पढ़ा होगा, तो आर्यंस सेम उसी तरह का आश्रम सिस्टम अपनाते थे। 25 साल तक ब्रह्मचर्य आश्रम, उसके बाद गृहस्थ आश्रम, उसके बाद वानप्रस्थ, इस तरीके का पूरा का पूरा आश्रम सिस्टम जो उनका था वो वही सिस्टम अपनाते थे और कभी भी चाइल्ड मैरिजेस नहीं करते थे। जो ब्रह्मचर्य आश्रम था उसको कंप्लीट होने के बाद ही आर्यंस की विवाह जो है वो संपन्न होती थी। और आर्यंस के सोसाइटी को पितृसत्तात्मक परिवार कहा गया। मतलब यहाँ पे जो हेड ऑफ द फैमिली होता था वो गृहपति हमेशा मेल ही होता था। गृहपति जो होता था वो हमेशा मेल होता था। तो पूरे फैमिली का जो डिसीजन या कुल का जो डिसीजन था वो हमेशा वो फैमिली का हेड मेल लेता था, और इसीलिए इसको पितृसत्तात्मक फैमिलीज या कुल के नाम से भी आप कह सकते हैं कि यहाँ पे जो कुल होता था उसका हेड मेल हुआ करता था। आज के समय भी आप लोग देखेंगे इंडिया में लगभग यही सिस्टम फॉलो होता है कि हर जगह जो हेड ऑफ द फैमिली आज भी मेल ही है। अब इसमें जो सोशल डिस्टिंक्शन था, ब्रह्म जो ब्राह्मण थे, जो क्षत्रिय थे, इनके बीच का सोशल डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिमिनेशन जैसा कोई ऐसा इफेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन नहीं हुआ करता था, क्योंकि यहाँ पे जो वंश का आधार है वो हेरिडेटरी नहीं है कि आप एक के, अगर आप ब्राह्मण के बेटे तो आप ब्राह्मण ही होंगे। यहाँ पे जो सारी चीजें थी वो कर्म के आधार पर थी, आप कैसा काम करते हैं उसी हिसाब से आपको वंश में रखा जाएगा। तो यहाँ पे सोशल डिस्क्रिमिनेशन जैसी चीजें नहीं थी, बट later vedic period में यही चीजें बहुत ज्यादा बढ़ गई। उसी से नए नए धर्मों का भी जन्म हुआ। वो सारी चीजें आगे की हिस्ट्री के लेक्चर में हम लोग देखेंगे। चलिए अब बात होगी आर्थिक व्यवस्था के ऊपर। अब देखिए हम लोग को ये देखना है कि आर्यंस अपनी जो जीविका है वो किस तरीके से चलाते थे। तो सबसे पहली बात, अभी तक आयरन की डिस्कवरी नहीं हुई है, तो जो भी मेटल वर्क है वो सारा का सारा ब्रोंज या कॉपर का होता था। इसके बाद जो आर्यंस और चीजें बनाते थे वो अपने पहनने के लिए जो कपड़े बनाते थे वो कॉटन के और वूलन के, ये दो तरीके के कपड़े आर्यंस पहनते थे। ठंडी में वूलन कपड़े पहनते थे और गर्मियों में कॉटन के कपड़े पहनते थे।
इसी तरीके से आर्यन जो और चीज़ें बनाते थे वो रथ बनाते थे। हॉर्सेस यही लोग लेके आए थे भारत में और इनको रथ बनाने का अच्छा खासा नॉलेज था। कहीं भी अगर इनको ट्रैवल करना है तो ईजिली ट्रैवल कर सकते हैं। इसी के साथ साथ आर्यों को पानी में ट्रैवल करने के बोट भी बनाने आता था। तो यहाँ के जो भी लोग थे वो बोट एंड रथ ये सारी चीज़ों को देख के आर्यंस को एक सुपीरियर रेस मानते थे। उनका मानना था कि हम इनसे नहीं जीत सकते। हर एक चीज़ों में, टेक्नोलॉजी में, हर एक साइंस कुछ भी हो, आर्यंस हम लोग से बहुत ही ज़्यादा आगे हैं। अब स्टार्टिंग में आर्यंस ने जो एक्सचेंज सिस्टम यूज़ किया था वो था बार्टर सिस्टम। आप एक सामान के बदले आपको दूसरा सामान देना पड़ेगा। आपको कोई भी चीज़ चाहिए तो आपको उसके बदले एक सामान देना पड़ेगा। ये मैटर नहीं करता कि आपने उस सामान को कितनी मेहनत से बनाया है या उसकी वैल्यू क्या है, क्योंकि सारी चीज़ों की वैल्यू जो है वो बार्टर सिस्टम बिल्कुल इक्वल हो जाती है। बट आगे चल के आर्यंस ने कॉइन्स का इस्तेमाल किया था जिसका नाम था निष्क। तो निष्क जो कॉइन्स है इसके बारे में एग्जाम में क्वेश्चन आता है। तो Nishka coins were use by early Vedic period Aryans. इसको आप लोग एकदम अच्छे से याद रखिएगा। और ये सारी कॉइन्स जो कॉपर की कॉइन्स होती थी, तो निष्क कॉइन्स कॉपर की कॉइन्स थी। अभी तक आयरन और गोल्ड इन चीज़ों की डिस्कवरी नहीं हुई है। कॉपर की कॉइन्स की डिस्कवरी early vedic period में हुई थी, जिसको निष्क कॉइन्स कहा जाता था। इसके साथ साथ आप लोगों को ये बात बिल्कुल अच्छे से अब तक पता चल गई होगी कि आर्यन जो है वो टोटली खेती और कैटल रेयरिंग, मतलब पशुपालन पे ही टोटली वो लोग डिपेंडेंट थे। वो लोग व्यापार में उतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं रखते थे, जैसे कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग बहुत ही दूर तक व्यापार करते थे। चलिए अब हम लोग बात करेंगे position of women. Aryan society जो है अर्ली आर्यन सोसाइटी या early vedic period, इस वक्त जो वुमेन्स की पोजीशन थी सोसाइटी में, किस तरीके से औरतों के साथ व्यवहार किया जाता था, किस तरीके से उनके साथ ट्रीट किया जाता था, इसको हम लोग समझते हैं। देखिए, आर्यों ने वुमेन्स को एक बहुत ही रेस्पेक्टेबल दर्जा दिया था। उनका ये मानना था कि जो भी वुमेन्स होती हैं उनके अंदर देवियों का वास होता है, तो वो वुमेन्स को बहुत ही रेस्पेक्टेबल तरीके से देखते थे। उनको हर एक जगह जाने की, हर एक चीज़ें करने की आज़ादी थी। कोई भी वुमेन जो है वो सभा और समिति में अपना जो भाग है वो ले सकती है। अगर वो चाहती है कि किसी भी सभा को अटेंड करे या किसी भी समिति में जाए, तो वो अपने नॉलेज और सेम जैसे मैं जाते हैं सेम उसी तरीके से कोई भी वुमेन चाहे तो early vedic period में किसी भी सभा और समिति में भाग ले सकती थी। अब अगर हम लोग बात करें कुछ ऐसे लोगों की जिनसे इन चीज़ों का प्रूफ मिलता है, तो कुछ वुमेन पोएट्स हैं जो early vedic period की, जो ऋग्वेद में जिनके बारे में डिस्क्रिप्शन है, उनका नाम है अपाला, लोपमुद्रा, विश्ववारा एंड घोष। अब इन सभी के बारे में एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि जो घोष वुमेन पोएट है वो किस पीरियड की पोएट है, या अपाला किस पीरियड की वुमेन पोएट है और किस तरीके का पोजीशन early vedic period में वुमेन पोएट्स का था। इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं एसएससी के एग्जाम्स में या आरआरबी के एग्जाम्स में भी। अगर हम लोग प्रीवियस ईयर के पेपर्स को देखें तो इस तरीके के women's related question early Vedic period से पूछे गए हैं, इसलिए पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सभी वुमेन पोएट्स के नाम आपको अच्छे से याद रहने चाहिए। नेक्स्ट जो पॉइंट आती है, वुमेन्स को बिल्कुल ही इक्वल माना जाता था मेंस के और इनको एजुकेशन दिया जाता था same at is as it is, जैसे जो मैन थे उनको जैसे कि एजुकेशन देते थे सेम उसी तरीके से वुमेन्स को भी एजुकेशन दिया जाता था। और वुमेन्स का जो विवाह है वो स्वयंवर के फॉर्म में होता था। वुमेन्स को कंप्लीट एक राइट होता था कि वो अपने हस्बैंड को चुन सके। चलिए अब हम लोग बात करते हैं very most important topic of early Vedic period, that is the religion of Aryans. Religion के बारे में आपको बिल्कुल पता होगा कि जो आर्यंस हैं, आज का जो हिंदुइज्म है उसको आर्यंस ही भारत में लेके आए थे। जो भी हम सनातन धर्म की बात करते हैं उसको लाने वाले आर्यंस ही हैं भारत में। कंप्लीटली जो एक सनातन धर्म है जिसको धर्म माना ही नहीं जाता था, बाद में इसको हिंदुइज्म का नाम दिया गया है। ये सारा जो धर्म है, ये प्रक्रिया जो भी देवी देवताओं की पूजा होती है, ये सारा सिस्टम आर्यंस के द्वारा लाया गया था। तो आर्यंस जो है वो सबसे ज्यादा जो पूजा करते थे वो इंद्र की करते थे। इंद्र को जो थंडर है यानी कि जो बिजली है उसका देव माना गया है। इंद्र को स्वर्ग लोक का भी देव माना जाता है जो हिंदुइज्म है, और इंद्र को थंडर का भी देव माना जाता था आर्यंस के समय में। इंद्र को थंडर का देव माना जाता था और इन्हीं की सबसे ज्यादा पूजा की जाती थी। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है, मैक्सिमम टाइम जो क्वेश्चन आता है कि who was the god of thunder during the early Vedic period, तो आपको ये पता होना चाहिए कि इंद्र ही थंडर के गॉड थे। जो भी जो बिजली कड़कती है या जो थंडर है उसके गॉड इंद्र को माना गया है। कई बार ये क्वेश्चन बार बार आता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट गॉड भी आता है early vedic period का, तो उसके लिए भी इंद्र को ही आपको टिक मारना है। अब इसके बाद और भी कई गॉड्स थे जो नेचुरल फोर्सेस थी, जो भी नेचुरल फोर्सेस है उनकी पूजा आर्यंस करते थे। तो आर्यंस के मेन गॉड कौन थे? नेचुरल फोर्सेस रिलेटेड जितने भी भगवान हैं वही आर्यंस के मेन गॉड थे, जैसे कि पृथ्वी, अग्नि, वरुण जो कि जो वर्षा है उसके गॉड हैं, इसी तरीके से वायु जो विंड होती है उसके गॉड हैं। तो ये सारे गॉड जो है वो नेचुरल फोर्सेस से रिलेटेड हैं। इसके बाद कुछ देवियां भी थी जिनकी पूजा आर्यंस करते थे, जैसे कि उषास और अदिति, ये दो देवियों का नाम भी पता है जिनकी पूजा आर्यंस करते थे।
इस वक्त किसी भी टेम्पल और कोई आइडल वर्शिप की बात नहीं की जाती है। आर्यंस कंप्लीटली जो भी पूजा करते थे वो डायरेक्टली करते थे। जब भी थंडर होता था या कुछ भी होता था वो डायरेक्टली उनको नमन करते थे, वायु को उस तरीके से नमन करते थे, उनके लिए पूजा पाठ करते थे। जो भी ये करते थे ये विदाउट टेम्पल्स करते थे, विदाउट आइडल्स करते थे। अब आपको एक चीज ये ध्यान रखनी है कि ऋग्वेद में टोटल 33 गॉड्स का मेंशन है, गॉड्स एंड गॉडेसेस, जिसकी पूजा आर्यंस करते थे। Now the very important topic Rigveda, जो early vedic period अभी तक हम लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं। हमने पहले भी आपको स्टार्टिंग में बताया था कि इसको ऋग vedic period भी कहते हैं क्योंकि इसी वक्त ऋग्वेद की रचना हुई थी। अब ऋग्वेद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्टामेंट है, इसको मैनकाइंड का फर्स्ट टेस्टामेंट कहा जाता है, मतलब फर्स्ट ऐसा कंपाइल्ड बुक कहा जाता है जिसमें सारे नॉलेज को रखा गया था एक साथ और एक जगह पे। पूरे वर्ल्ड के हिस्टोरियन इस बात को मानते हैं। ऋग्वेद को दुनिया का सबसे ओल्डेस्ट रिलीजियस टेक्स्ट कहा जाता है क्योंकि इससे पुराना कोई भी धर्म नहीं है, आर्यन से पुराना कोई भी अभी तक चीजें नहीं है जो अभी तक मिली हैं। और इंडस वैली सिविलाइजेशन के जो भी टेस्टामेंट्स थे वो सारे के सारे खत्म हो चुके हैं, वो किसी को नहीं मिले। तो जो ओल्डेस्ट टेक्स्ट आज तक मिला है वो ऋग्वेद ही है। कई बार एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन आता है कि फर्स्ट टेस्टामेंट ऑफ मैनकाइंड किसको कहा जाता है, तो आपको बिल्कुल कई बार मैं बता चुका हूं कि ऋग्वेद ये बिल्कुल अच्छे से एग्जाम के लिए याद होना चाहिए। अब जो नेक्स्ट पॉइंट आती है, ऋग्वेद में आखिर दिया क्या हुआ है, तो ऋग्वेद में संस्कृत में बहुत सारे हिम्स दिए हुए हैं, मतलब बहुत सारे सॉन्ग के फॉर्म में श्लोक्स दिए हुए हैं जो आपको अच्छे से पढ़ना है, मतलब संस्कृत में ही सारी चीजें लिखी हुई हैं। जिसको संस्कृत पढ़ने आता है, जो आर है, जिसका आर्यनाइजेशन हो चुका है, वही ऋग्वेद को पढ़ सकता है। सब लोग ऋग्वेद तो नहीं पढ़ सकते। तो आज के समय में जो भी ऋग्वेद अवेलेबल है वो संस्कृत के जो भी नॉलेजेबल पर्सन है उससे रिलेटेड जो भी नॉलेज वो लोग निकालते हैं उसको हिंदी में कन्वर्ट करके लोगों को बताया जाता है। बट डायरेक्टली ऋग्वेद को पढ़ना इतना आसान नहीं है क्योंकि उसके लिए कंप्लीट आपको अच्छी संस्कृत आनी चाहिए। अब ऋग्वेद में टोटल 10 मंडल या 10 चैप्टर दिए हुए हैं। हर एक चैप्टर में कुछ ना कुछ खास दिया हुआ है। एग्जाम्स में जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन आता है ऋग्वेद के बारे में वो है गायत्री मंत्र के बारे में। गायत्री मंत्र एक सबसे पुराना मंत्र है जो ऋग्वेद में दिया हुआ है, इससे पुराना कोई मंत्र नहीं है। गायत्री मंत्र के तरह जो और भी चैप्टर्स हैं, जैसे गायत्री मंत्र चैप्टर 3 में दिया हुआ, इसी तरीके से एक सोम मंडल है जिसमें सोम रस के बारे में दिया हुआ है, या सोम मंडल में एक ऐसे ड्रिंक के बारे में बताया गया है जिसको पीने से इमॉर्टेलिटी आती है, यानी अमृत, आप अमर, अमरत्व को प्राप्त करेंगे, यानी अमरता आपके अंदर आने लगेगी, आप जल्दी नहीं मरेंगे। तो ये जो सोम है, ये सोम रस यानी कि ये शराब नहीं है, ये एक ऐसा ड्रिंक है जिसके बारे में ऋग्वेद में दिया गया है और इसको बनाने का जो तरीका है वो भी ये बताया गया कि सोमलता प्लांट से बनता है। अब ये सोमलता प्लांट कौन, कौन सी चीज है, इसके ऊपर रिसर्चर बहुत ही ज़्यादा लगे हुए हैं, बट अभी तक ऐसी चीज़ें मिली नहीं है कि सोमलता किसको कहा जाता था। बट ये ड्रिंक कुछ ऐसी ड्रिंक थी जिससे आर्यंस बहुत ही लंबे समय तक जीते थे। ये बात कंफर्म है कि आर्यंस का जो जीवन काल था आज के ह्यूमन से बहुत ही ज़्यादा था और सोम मंडल में इसके बारे में दिया गया है, बट ये प्लांट कहाँ पे मिलता है अभी तक रिसर्चर्स को ऐसा कुछ भी नहीं मिला है। जो टेंथ मंडल है उसमें पुरुष सूक्त के बारे में दिया हुआ है। ये जो पुरुष सूक्त है ये फोर वर्ण के बारे में बताता है। अब ये जो चार वंश है इनका जन्म माना जाता है कि ब्रह्म, जो इसको कि पुरुष माना गया है, उनके मुख यानी कि माउथ, आर्म, हाथ और थाइस, जांघें और पैर, यहाँ से इन चार जो वर्ण है इनका जन्म हुआ है। जो लोग बौद्धिक काम करेंगे आपको खुद मान लेना है कि मेरा जो जन्म है वो ब्रह्म के मुख से यानी कि माउथ से हुआ है। अब अगर आप सुरक्षा का काम करते हैं, आप क्षत्रिय हैं, तो आपको ये मान के चलना है कि ब्रह्म ने मुझे अपने हाथों से जन्म दिया है। अब इसी तरीके से अगर आपको आपका काम है व्यापार करने का, तो आपका व्यापार करने का काम है, आप हो गए वैश्य, तो वैश्य वालों को मानना है कि मेरा जो जन्म है वो ब्रह्म के थाइस से हुआ है। और जो लोग सेवा करते हैं उनको, उनको ये मान के चलना है कि मेरा जो जन्म है वो ब्रह्म के पैरों से हुआ है। अब यहाँ पे किसी भी चीज को ऊपर नीचे नहीं बताया गया है कि अगर माउथ ऊपर है तो जो ब्राह्मण लोग हैं वो ऊपर है, और जो शूद्र लोग हैं अगर वो पैर से जन्म है तो वो लोग नीचे हैं, क्योंकि इन सभी को ब्रह्म से ही जन्म बताया गया है, चाहे वो पार्ट कोई भी हो, हर एक पार्ट का अपना इंपॉर्टेंस होता है। बट आगे के सोसाइटी में आप लोग देखेंगे जब later vedic period में इन चीजों का डिवीजन कर दिया गया, अब ब्रह्म की भी अलग-अलग कैटेगरी बना दी गई कि जो लोग ऊपर से पैदा हुए हैं यानी कि माउथ से, वो लोग सुपीरियर हैं, मतलब हैं सारे के सारे ब्रह्म से ही जन्म है, लेकिन जो माउथ से जन्म है वो सुपीरियर हो गया। तो इस तरीके की फिलोसफी आगे चल के दी गई, बट ये सारी की सारी चीजें बिल्कुल गलत थी। अर्ली आर्यंस ने ऐसी कोई भी फिलोसफी नहीं दी थी और सबको इक्वली माना था और यही बताया था कि सब लोग ब्रह्म से ही पैदा हुए हैं, जैसा वो लोग काम करते हैं वहां से ब्रह्म ने उनको पैदा किया। अगर वो सुरक्षा करते हैं तो ब्रह्म ने उनको अपने हाथों से पैदा किया। इस तरीके का कॉन्सेप्ट early vedic period में बनाया गया था। चलिए अब हम लोग बात करेंगे ऋग्वेद के एक वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक दशराज युद्ध की। दशराज युद्ध सातवें मंडल या सातवें चैप्टर में दिया हुआ है। दशराज युद्ध की जो बात है वो ये शो करता है कि आर्यंस भारत में इंडस वैली सिविलाइजेशन के जस्ट बाद नहीं आए थे, बल्कि वो बहुत पहले भी भारत में आते थे, बहुत ही पुराने समय से, मतलब द्वापर युग और त्रेता युग जिसके बारे में इन्होंने लिखा है। आर्यंस ने जो टाइम पीरियड है उसको अलग-अलग युग में बांटा है, त्रेता युग, द्वापर युग। तो इनका ये कहना था कि जो महाभारत है, महाभारत के से रिलेटेड जो भी नॉलेज है, माना जाता है कि 3000 ईसा पूर्व में महाभारत का युद्ध लड़ा गया था लगभग। तो आज से आप मान सकते हैं कि 5000 साल पहले महाभारत का युद्ध लड़ा गया था। अब ये जो 10 राज युद्ध है, इसका जो वर्णन है सातवें चैप्टर में, ये लगभग वहां से भी ढाई हजार साल पहले, महाभारत से भी ढाई हजार साल पहले की बात है। मतलब आप लगभग मान के चलिए कि 5500 ईसा पूर्व में, 5500 ईसा पूर्व में ये दशराज युद्ध का वर्णन ऋग्वेद के सातवें चैप्टर में दिया हुआ है। अब ये दशराज युद्ध था क्या? देखिए इसमें ये लिखा गया है कि जो आर्यंस है वो पहले भी भारत की भूमि में रहते थे, बट आर्यंस को एक भरत कबीला है जिसने हरा दिया था। भरत कबीला बहुत ही इंपॉर्टेंट होता था, एक भरत किंग थे जिन्होंने आर्यंस के 10 ट्राइब को हरा दिया एक साथ मिल के 10 राजाओं ने आर्यंस के भरत कबीला जो है उससे लड़ाई लड़ी थी। तो जो भरत राजा थे भरत कबीले के, उन्होंने आर्यंस के 10 जो ट्राइब है, 10 जनजातियां या 10 कबीले, इनको हरा के एक अपना राज स्थापित किया जिसका नाम रखा उन्होंने कुरु किंगडम। अब ये कुरु किंगडम ही आगे चल के कुरुक्षेत्र में बनाया गया जिसका नाम उन्होंने हस्तिनापुर रखा। और जो हम लोग महाभारत पढ़ते हैं शांतनु से लेकर, वो कुरु, ये जो भरत कबीला है और कुरु किंगडम, इसकी सिक्स्थ जनरेशन है। सिक्स्थ से सेवेंथ जनरेशन माना जाता है कि जो शांतनु राजा थे, जिनके बारे में बताया गया कि सत्यवती और गंगा से इनका विवाह हुआ, फिर आगे आगे कैसे कैसे वंश बढ़ा, पूरी महाभारत इस पे लिखी गई है पांडव और कौरव के बीच में जो भी युद्ध हुआ। अब इसके पहले जो एक युद्ध हुआ था जिसमें आर्यंस को हरा दिया गया था इन राजाओं के द्वारा, वो था दशराज युद्ध। उसके बाद से राजाओं का सिस्टम चलता था, फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन आई होगी, उसके बाद आर्यंस ने दोबारा से भारत में इंटर किया। अब इसके अकॉर्डिंग ये भी माना जा सकता है कि आर्यंस स्टार्टिंग में भारत में ही रहते थे, फिर वो रशिया साइड चले गए और फिर उसके बाद कई हजार सालों के बाद आर्यंस दोबारा भारत में इंटर करने की कोशिश किए। तो ये जो भरत कबीला है, इसी से सारी चीजें निकलती हैं। भरत राजा के नाम पे ही हमारे देश का नाम भारत पड़ा है। इस बात को भी आप लोग नोट कर लीजिए।
ये जो दशराज युद्ध है यहीं से भरत राजा के बारे में वर्णन है और वहीं से जो हमारे देश का नाम है वहीं पे भारत रखा गया था। भारत वर्ष मतलब पूरे भरत जो राजा हैं उनके पूरे एरिया को भारतवर्ष कहा गया और आज तक ये नाम जो है भारतवर्ष आज के समय में जो हमारे इंडिया का ऑफिशियल नेम है वो इंडिया और भारत दोनों है। तो यहीं से ये सारी चीजें स्टार्टिंग हुई थी। इसलिए दशराज युद्ध से बहुत सारी हिस्टोरिकल फैक्ट निकलते हैं, जिससे ये पता चलता है कि आर्यन जो रेस है वो भारत से बहुत ही लंबे समय से जुड़ी रही है। Thank you for watching my video. अगर आपको इस लेक्चर से कोई भी डाउट है तो आप डायरेक्टली मुझसे टेलीग्राम चैनल पर पूछ सकते हैं। कोई भी डिस्कशन अगर आपको करना है तो वहाँ आके मुझसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।